Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, बांग्लादेश के अंदर बना ये ब्रिज, काफी चर्चा हो रही है इसके बारे में पिछले तीन चार दिनों से, और इस ब्रिज का नाम है padma bridge, क्योंकि ये बांग्लादेश का Longest Bridge बताया जा रहा है। और इसको अभी recently prime minister Sheikh Hasina ने ओपन किया और बताया कि बांग्लादेश के इतिहास में एक बहुत सुनहरा पल है ये। लेकिन इन सारी चीज़ों के बीच अभी खबर ये आई है कि जो चाइनीज मीडिया है वो अपना सक्सेस क्लेम कर रहा है इस पूरे ब्रिज के ऊपर। तो इस ब्रिज के बारे में हम जानेंगे स्पेशली क्योंकि बांग्लादेश हमारा पड़ोसी देश है, वहां पर जो भी कुछ होगा, अगर कोई डेवलपमेंट होता है तो उसका डायरेक्ट इंपैक्ट भारत के साथ आता है, हमारे ट्रेड के साथ क्या असर होगा, ये सब कुछ देखेंगे। लेकिन इसके अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि वर्ल्ड बैंक की कॉन्स्पिरेसी बताई जा रही थी, वो भी मैं आपको इसके अंदर डिस्कस करूंगा। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा, यूपीएससी का जो LIVE Foundation Batch है इसमें एक अपडेट आया है। जो पूरा प्राइस है, एक तो ये 18,999 में आप ले सकते हो अगर आप कोड इस्तेमाल करते हैं अंकित लाइव हमारे ऐप और वेबसाइट पर। और ये जो कोर्स है वो इलेवेंथ ऑफ जुलाई से स्टार्ट होगा सुबह आठ बजे। तो ये एक मॉर्निंग बैच है जहां पर सब कुछ लाइव पढ़ाया जाएगा और यहां पर आप देख सकते हो कि इसके अंदर आपको जितने भी फीचर्स हैं वो सब कुछ आप अवेल कर पाएंगे। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली अभी हुआ क्या है। प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना ने इनॉग्रेट किया है एक landmark bridge over the turbulent Padma river. Turbulent क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि आपको पता होगा अमेजॉन रिवर के बाद, ध्यान रखना अमेजॉन में ई कॉमर्स कंपनी की बात नहीं कर रहा हूं क्योंकि बहुत दिन बाद आप नाम सुन रहे होगे, क्योंकि अमेजॉन रिवर आपको पता है जो साउथ अमेरिका में है, वहां पर जो सबसे एक टर्बुलेंट बात बताया जाता है, काफी खतरनाक रिवर है। और उसके बाद जिस हम रिवर की बात करते हैं वो कहीं ना कहीं पद्मा हो गया, ब्रह्मपुत्रा, ये सारी रिवर्स आती हैं। और स्पेशली अगर मैं padma river की बात करूं तो बेसिकली ये गंगा ही रिवर है। गंगा आपको पता है कि भारत से गुजरता हुआ जाता है और वेस्ट बंगाल में यहाँ पर एक इसकी डिस्ट्रीब्यूटरी आती है हुगली रिवर, राइट। तो कैलकाटा, कोलकाता होते हुए हुगली रिवर आपका जो बे ऑफ बंगाल का माउथ है वहां पर चला जाता है। लेकिन ये जो गंगा रिवर है वो जब एंटर करता है बांग्लादेश में तब ये पद्मा के नाम से जाना जाता है, आपको ध्यान रखना चाहिए। और ये पद्मा अल्टीमेटली क्या होता है, यहाँ पर एक और रिवर जाकर मिलती है जमुना रिवर। जमुना रिवर और कोई नहीं है, वो ब्रह्मपुत्रा रिवर ही है जो नॉर्थ ईस्ट से होते हुए आती है। ब्रह्मपुत्रा रिवर जब ये एंटर करती है तो जमुना रिवर कहते हैं। तो जमुना क्या करती है, पद्मा में शामिल हो जाती है और जो padma river है वो अल्टीमेटली मेघना में शामिल हो जाती है, राइट। तो यहां पर ये मेघना नाम से होते हुए फाइनली बे ऑफ बंगाल में जाकर गिरती है। तो ये जो रिवर बनाया गया है, ध्यान रखना है आपको, padma river पर बनाया गया है। और स्पेशली यहां पर अगर आप देखो कि जो ढाका है उससे चालीस किलोमीटर की दूरी पर ये जो ब्रिज है वो आपको देखने को मिलेगा। और यहां पर स्पेशली बात यह है इस ब्रिज की कि दो हज़ार ग्यारह में वर्ल्ड बैंक ने कहा था कि हम सपोर्ट करेंगे इस ब्रिज को, लेकिन वर्ल्ड बैंक इससे बाहर हो गया। टोटल करीब चार बिलियन डॉलर का ये पूरा प्रोजेक्ट बताया जा रहा है। आप सोच के देखिए, बांग्लादेश जैसे देश के लिए 4 बिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट एक काफी बड़ी बात हो जाती है, जो कि बांग्लादेश का जो कैपिटल है ढाका, उसको साउथ वेस्टर्न वाला ये वाला जो पार्ट है बांग्लादेश का, उससे जोड़ेगा। अगर हम इस ब्रिज की बात करें तो करीब 6.15 किलोमीटर का ये ब्रिज है, जिसकी शुरुआत, इसका कंस्ट्रक्शन का पूरा शुरुआत हुआ था 2015 में और करीब 21 डिस्ट्रिक्ट को ये जोड़ेगा बांग्लादेश का। और स्पेशली जैसा मैंने बताया था कि बांग्लादेश का जो साउथ वेस्टर्न पार्ट है उससे आपको देखने को मिलेगा। अगेन यहाँ पर आप देख सकते हो ये ढाका है बांग्लादेश की कैपिटल, उससे 40 किलोमीटर की दूरी पर यह ब्रिज है। और ये ब्रिज अल्टीमेटली क्या कर रहा है, ये वाला जो पार्ट है साउथ वेस्टर्न का उससे जोड़ रहा है। अगेन यहाँ पर भी आप देख सकते हो अच्छे से इस ब्रिज को क्रॉस होते हुए, और यहाँ पर जो ये डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो सारे कवर होते हुए देखने को मिलेंगे। लेकिन याद रखिएगा ये जो ब्रिज है वो double layered steel truss bridge है। डबल लेयर क्या है, बेसिकली इसका जो ऊपर वाला पार्ट है, अपर लेयर है, वहां पर हाईवे, 4 लेन हाईवे बनाया गया ऊपर, और जो नीचे वाला आप देख रहे हो यहां पर सिंगल ट्रैक रेलवे बनाया गया है, रेलवे का सिंगल ट्रैक बनाया गया है ताकि दोनों यहां पर यूज में आ सके। और एग्जैक्ट कॉस्ट आप अगर आप देखिए तो 3.87 बिलियन डॉलर बताया गया है, और ये अभी तक का सबसे लार्जेस्ट प्रोजेक्ट है बांग्लादेश में, और इसीलिए बांग्लादेश की सरकार इसको काफी ज्यादा दिखा रही है, बताने की कोशिश कर रही है कि एक काफी बड़ा टर्निंग पॉइंट हो सकता है बांग्लादेश के इतिहास में। इसका सिग्निफिकेंस इसलिए है कि दोस्तों, क्योंकि मैंने आपको बताया कि यहां पर जो पॉपुलेशन रहती है, जो साउथ वेस्टर्न पार्ट में पॉपुलेशन रहती है, वो हमेशा से वंचित रही है रेस्ट ऑफ द बांग्लादेश से, क्योंकि जब भी उनको अगर क्रॉस करना है तो padma river क्रॉस होके जाना होता था, और मैंने आपको बताया बहुत ही खतरनाक रिवर है, यहाँ पर वो बोट से जाते थे, फेरी से जाते थे, और अक्सर यहाँ पर कभी पलट गया, बहुत से लोगों की मृत्यु देखने को मिली है। तो अब यहाँ पर जो पॉपुलेशन है वो ईजिली रोड के माध्यम से, ब्रिज के माध्यम से जा सकेगी। लेकिन ये इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है, वर्ल्ड बैंक का क्या रोल है, क्या इसको कॉन्स्पिरेसी बताई जाती है? देखिए 2011 अप्रैल के महीने में वर्ल्ड बैंक ने एक एग्रीमेंट साइन किया था बांग्लादेश के साथ, और ये कहा था कि इसको हम फाइनेंस करेंगे। फाइनेंस मतलब आ, मान के चलो करीब 1.2 बिलियन डॉलर देने का निर्णय लिया था वर्ल्ड बैंक ने, और बाकी का कुछ पैसा जैसे एशियन डेवलपमेंट बैंक हो गया और भी इंस्टीट्यूशन ने देने को कहा था। लेकिन वर्ल्ड बैंक ने 5 महीने के अंदर ही यहां पर एलिगेशंस लगाना स्टार्ट कर दिया कि इसके अंदर काफी करप्शन देखने को मिल रहा है। इसको देखते हुए जो शेख हसीना की सरकार थी उन्होंने एक इंक्वायरी लॉन्च कर दी, और डेस्परेट मोड में क्योंकि उनको ये ब्रिज चाहिए था, इसलिए यहां पर जानबूझकर जो अपने क्लोज एसोसिएट हैं, चाहे इकोनॉमिक एडवाइजर हो, सेक्रेटरी हो, उनको बोला आप स्टेप डाउन हो जाइए। लेकिन आगे चलकर क्या होता है कि वर्ल्ड बैंक अपना खुद का अपॉइंटमेंट कर देता है ताकि इसके बारे में इन्वेस्टिगेशन हो सके, ताकि एक्चुअल में यहां पर क्या करप्शन है। फाइनली क्या है कि 6 साल के बाद कैनेडियन कोर्ट के द्वारा एक फैसला सुनाया जाता है और यह कहा जाता है कि ऐसा जिसमें कोई भी करप्शन देखने को नहीं मिला है। 2017 में बोला जाता है कैनेडियन कोर्ट के द्वारा कि ये जो भी करप्शन की बातें कही जा रही हैं उसका कोई आधार नहीं है, फॉल्टी एविडेंस दिए गए हैं। तो ये साफ जाहिर हो जाता है कि वर्ल्ड बैंक जो करप्शन का एलिगेशन लगा रहा था वो पूरी तरह से गलत है। लेकिन यहां पर क्योंकि वर्ल्ड बैंक बार बार फ्लिप फ्लॉप कर रहा था, शेख हसीना ने एक बहुत बड़ा निर्णय लिया। शेख हसीना ने कहा कि भले ही हमारे पास उसने अभी संसाधन ना हो, लेकिन उसके बावजूद भी हम अपने रिसोर्सेज के माध्यम से ये जो पूरा ब्रिज है उसको बनाएंगे।
काफ़ी लोगों ने कहा था कि ये मैडनेस हो सकता है, क्योंकि क्योंकि अगर आप देखिए तो बांग्लादेश के अंदर अभी और सारी बहुत सारी चीज़ों की आवश्यकता है, तो इसलिए लोग कह रहे थे कि शायद ऐसा नहीं करना चाहिए, किसी का कहना था होना चाहिए। लेकिन अगर आप देखोगे तो recently Indian high commissioner Vikram Doraiswamy ने यह कहा है कि Hasina's exceptional courage and sincerity. तो भारत ने काफ़ी बढ़ चढ़ के इसकी तारीफ की है कि किस तरह से शेख हसीना ने इस पूरे ब्रिज को बनाने के लिए खुद पर अपने आप के अपने ऊपर जो है इसका टास्क लिया और इसको बनाकर ही छोड़ा है। लेकिन इसमें एक इंटरेस्टिंग चीज़ और बताता हूँ, बांग्लादेश के अंदर भी आपको काफ़ी सिविल सोसाइटी एनजीओज देखने को मिलेंगे। तो जब यहाँ पर वर्ल्ड बैंक ने एलिगेशंस लगाया था शेख हसीना सरकार के ऊपर कि काफ़ी करप्शन देखने को मिल रहा है इस ब्रिज में, तब सिविल सोसाइटी के लोगों ने काफ़ी प्रदर्शन किया था और एलिगेशंस लगाया था। ये कहा था कि आपको तुरंत रेजिग्नेशन दे दिया चाहिए। लोगों के सामने वो जाकर बता रहे थे कि अगर ये ब्रिज बनाना चाहते हैं हम, हम अगर चाहते हैं कि ये ब्रिज बने तो यहाँ पर शेख हसीना को रेजिग्नेशन देना चाहिए ताकि जो अपोजिशन पार्टी है, दूसरी पार्टी है, वो आ सके और वो इस ब्रिज को कंप्लीट कर सके। लेकिन जैसा मैंने बताया फाइनली ये ब्रिज तैयार हो गया और इसीलिए शेख हसीना की जो सरकार है वो काफ़ी बढ़ चढ़ कर इसको बताना चाहती है। लेकिन इसका इंपैक्ट क्या होगा अगर हम बात करें रीजनल ट्रेड के ऊपर, स्पेशली इसका जो मेन बेनिफिशियरी है वो भारत होने वाला है। रेल और रोड ट्रैवल जो कैलकाटा और ढाका के बीच में अगर आप देखोगे काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। अगेन यहां पर अगर आप मैप में ध्यान से देखेंगे ये रहा ढाका, तो ढाका से कोई भी अगर गुड्स कैलकाटा की तरफ आना है, यहां पर आना है, तो उसको padma bridge क्रॉस करना ही होगा। तो यहां पर क्या है कि ये padma bridge, जैसा मैंने बताया कि अब ये ब्रिज बन चुका है, तो यहां पर इजीली बहुत आसानी से करीब जो है और करीब करीब 100 किलोमीटर का डिस्टेंस बताया जा रहा है कि वो रिड्यूस हो जाएगा और टाइम भी सेव होगा, और जिसकी वजह से भारत और बांग्लादेश दोनों के बीच में जो व्यापार है वो बढ़ सकता है। एक रिपोर्ट आया था जिसमें बताया गया कि इस ब्रिज बनने की वजह से दोनों देश का जो नेशनल इनकम है वो करीब 8 से 10% बढ़ सकता है और एक्सपोर्ट करीब 182% से 297% तक भी बढ़ सकता है। सिर्फ भारत ही नहीं, इसका फायदा भूटान, म्यांमार जैसे देशों के साथ व्यापार करने में भी होगा। और जैसा मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर जो पॉपुलेशन रहता है साउथ ईस्ट वेस्ट रीजन में, वो करीब 25% पूरे देश की पॉपुलेशन कह सकते हैं, 4 करोड़ के आसपास, और 27% लैंड है वहां पर। तो हमेशा से वो जो पर्टिकुलर रीजन है, साउथ वेस्टर्न रीजन, ये वाला जो रीजन है, वो उसमें वहां पर डेवलपमेंट नहीं हो पाया था क्योंकि उसकी कनेक्टिविटी बाकी बाकी रीजन के साथ नहीं थी। लेकिन वहां पर भी अब आप इसका असर देख सकते हो। लेकिन अब मैं इसका दूसरा पहलू आता हूं। जैसे ये ब्रिज बनकर तैयार हुआ, चाइना ने बहुत बड़ा सक्सेस क्लेम करना अपना स्टार्ट कर दिया है। चाइना का यह कहना है कि ये एक प्रकार का मेड इन चाइना कंस्ट्रक्शन है और वो इसको जोड़ रहा है basically belt and road initiative से। देखिए, एक तरफ बांग्लादेश कह रहा है कि ये हमारा सिंबल ऑफ नेशनल प्राइड है, लेकिन दूसरी तरफ चाइना जो है वो ये क्लेम कर रहा है कि ये हमारे द्वारा बनाया हुआ ब्रिज है और ये एक प्रकार से बेल्ट एंड जो रोड इनिशिएटिव चालू किया था चाइना ने स्पेशली शी जिनपिंग के आने के बाद से, तो उसको वो बूस्ट करना चाहता है। ये आप ग्लोबल टाइम्स देख सकते हो, लिखा हुआ है Chinese built bridge In Bangladesh opens to boost local GDP growth. और यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो चाइना की एक कंपनी है वो इसके अंदर शामिल थी, China railway major bridge engineering group, और इनके द्वारा करीब तीन और ऐसे ब्रिज बनाए गए। लेकिन प्रॉब्लम क्या है यहाँ पर? प्रॉब्लम यह है कि ये बार बार दिखाना चाह रहे हैं कि ये बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का पार्ट है। आपको पता है कि already belt and road initiative की वजह से कुछ ऐसे देश हैं जो ऑलरेडी धीरे धीरे इससे बाहर हो रहे हैं, उनको ऐसा लग रहा है कि चाइना के डेट ट्रैप में फंसते जाएंगे। और इसीलिए आप देखोगे तो यहाँ पर जो बांग्लादेश के फॉरेन मिनिस्ट्री है उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी किया और इस स्टेटमेंट के अंदर यह कहा गया क्लियर तरीके से ये जो ब्रिज बनाया गया है इसका पूरा फंड बांग्लादेश ने दिया है, किसी भी दूसरे देश ने, किसी भी इंस्टीट्यूशन ने इसमें थोड़ा सा भी कंट्रीब्यूट नहीं किया। जो भी इसका पैसा था वो बांग्लादेश ने अपने रिसोर्स से खर्च किया है। तो जाहिर सी बात है अगर बांग्लादेश पूरी, पूरा हंड्रेड परसेंट पैसा अपनी तरफ से लगा रहा है, चाहे वो किसको भी कॉन्ट्रैक्ट किया, अगर मान लो चाइना को कॉन्ट्रैक्ट जाता है इसको बनाने का, तो बांग्लादेश उसके, उसके लिए उसको पैसा पे कर रहा है, कोई फ्री में तो चा-, चाइना बना नहीं रहा है। तो how come this is a part of belt and road initiative, ये यहाँ पर सवाल काफी बड़ा उठता है। और इसीलिए बार बार यहाँ पर कहा जा रहा था कि जो चाइना है वो जानबूझकर इस तरह की चीजें करने की कोशिश कर रहा है, बजाय यहाँ पर बांग्लादेश को प्रेस करना चाहिए कि बहुत सारे मुश्किलों के कारण भी उसने ये जो ब्रिज है जो कि बहुत मदद करेगा चाइना की, अ, बांग्लादेश की इकोनॉमी में, उसको बनाने का फाइनली निर्णय लिया और उसको बना कर रखा है। तो जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन क्या बता सकते हैं, क्योंकि हम ब्रिज की बात कर रहे हैं, भारत का लॉन्गेस्ट रिवर ब्रिज कौन सा है ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया था, अगर आप यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं, एक बहुत अच्छा मौका है LIVE FOUNDATION BATCH। ये दूसरा बैच हमने स्टार्ट किया है क्योंकि पहले बैच में बहुत ज़्यादा एनरोलमेंट हो गया था, काफ़ी लोग आए हैं, और इसी को देखते हुए सेकंड बैच का जो शुरुआत है वो इलेवेंथ ऑफ जुलाई से, जी हाँ अपडेट कर लीजिएगा, इलेवेंथ ऑफ जुलाई से होने वाला है। Use the code Ankit live हमारे ऐप और वेबसाइट पर, और सिर्फ नाइनटीन थाउजेंड में, जो सोच के देखिए इतने सारे फीचर्स के साथ सिर्फ नाइनटीन थाउजेंड में आपको कोर्स मिल रहा है। Just go and take it ताकि आपकी प्रिपरेशन अच्छी हो। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।